A very good morning students. Today we will continue exercise 5th B question number 6 A part fill in. ठीक है, A part 54,238 plus dash and equal to 77,000। हमने ये वैल्यूज़ निकालनी है कि इसमें कौन सा नंबर ऐसा ऐड करें कि हमारे पास आंसर क्या आए 77,000। सो, फिर अब हम क्या करेंगे, जैसे हमारे पास ए पार्ट गिवन दिया हुआ है तो ये देखो, जब भी हमारे पास 54,238 प्लस ब्लैंक हो तो ये वाली वैल्यू है ना, जब प्लस में और ब्लैंक और इक्वल टू साइड हो तो ये वाली वैल्यू जब इधर जाएगी वो क्या होगी, सब्ट्रैक्ट, क्योंकि जहाँ पे कोई साइन नहीं है तो ये प्लस का साइन है। जब कोई साइन नहीं होता it means plus का साइन है। जब प्लस का साइन इक्वल टू के बाद जाता है तो वो क्या आएगा, माइनस में। ओके, तो ये वाली वैल्यू जब जहाँ पे लेके जाएंगे तो हमारे पास माइनस आ जाएगा 38। ओके, याद रखना जब भी हमारे पास कोई वैल्यू हो जिसके आगे कोई साइन नहीं है तो it means कौन सा साइन होता है, प्लस का साइन होता है। तो प्लस के साइन को जब भी हम इक्वल टू के बाद लेके जाते हैं, उधर वैल्यू लेके जाते हैं तो हमारे पास क्या आता है, माइनस में। सो, अब इनको हम क्या करेंगे, 77,000 को माइनस कर देंगे किससे, 54,238 से। Now subtract करें, ठीक है। जहाँ देखो पहले जीरो है, ये भी जीरो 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 ने जहाँ से कैरी किया that is a 10, यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा 6, तो जीरो ने इनको इसको वैल्यू दी तो जहाँ पे 10 आ जाएगी, जहाँ पे 9, ठीक है। फिर जीरो ने इससे वैल्यू ली तो then 9, जहाँ पे 10। ओके, सो 10 में से माइनस करो 8 को तो that is answer is 2। तो क्या आंसर आएगा हमारे पास, 2। अब 6, 9 में से 3 माइनस करा 6, 9 में से 2 गए हमारे पास आए 7। ओके, तो 6 में से 4 2 और 7 में से 5 2, ये आंसर आ जाए हमारे पास 22,762। Okay, so B part 4,35,507 plus फिर blank equal to four four lakh forty eight thousand three hundred sixty two. So हमें क्या करना है, जब ये वैल्यू को हम वहाँ पे लेके जाएंगे तो क्या आ जाएगा, माइनस में ना। सो हमने क्या कर दिया, इनको माइनस कर दिया, ठीक है। अब माइनस करा है तो हमारे पास क्या वैल्यू आएगी, 12 में से पहले यहाँ से कैरी इसने बोरो दिया, ठीक है, यहाँ आएगा 5 then 12, 12 में से माइनस किए 7 तो that is 5, 5 minus 0 5। Okay, अब 3, 3 ने वहाँ से कैरी किया तो 13, यहाँ पे क्या आएगा हमारे पास 7। ओके, तो 3 में से हमारे पास 13 में से 5 गए 8, सेवन में से फाइव गए टू, फोर में से थ्री गए वन, that is zero, four में से फोर गए जीरो। तो आंसर क्या आएगा हमारे पास? Twelve thousand eight hundred fifty five. Okay, now C part. C part में देखो blank plus twelve thousand nine hundred ninety nine equal to thirteen thousand one. So हम क्या करेंगे, अब ये वैल्यू देखो प्लस की वैल्यू है इससे आगे, ये वहाँ पे गया तो क्या हो जाएगा माइनस का ना, तो minus two nine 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 ना, तो हम क्या करेंगे इसमें भी माइनस करेंगे, ठीक है, ये माइनस का ही साइन है, तो हम क्या करेंगे इसमें माइनस, तो क्या आएगी वैल्यू हमारे पास, जैसे करें, या देखो हमारे पास इलेवन, पहले तो जीरो ने यहाँ से कैरी किया टू, यहाँ टेन बन गया, ठीक है, टेन ने इंच को वैल्यू दी तो नाइन, यहाँ पे फिर टेन, टेन ने वन को वैल्यू दी तो नाइन, यहाँ पे इलेवन, इलेवन में से नाइन गए टू, then फिर नाइन में से नाइन जीरो, नाइन में से नाइन जीरो, टू में से टू जीरो, वन में से वन जीरो, आंसर क्या आएगा हमारे पास only two. Okay, D part भी सेम ऐसी है, सेम ऐसा है कि आपके पास देखो plus equal to this value, ये वहाँ जाएगा तो माइनस हो जाएगा। Okay, now E part, E part में देखो हमारे पास क्या गिवन है, thirty thousand three hundred three minus blank equal to six thousand five hundred sixty five. So अब हमारे पास देखो जहाँ पे माइनस का साइन है और जहाँ पे हमें आंसर निकालना है, ये हमारे पास प्लस का साइन है, इधर भी प्लस का साइन है, ठीक है, हमें वो मतलब माइनस करके वो वैल्यू आए जो हमारे पास ये आंसर आए। तो अब हम क्या करेंगे, जब ये वैल्यू यहाँ जाएगी, ठीक है, प्लस का साइन है तो ये माइनस हो जाएगी, ठीक है, माइनस सिक्स फाइव सिक्स फाइव हो जाएगी, लेकिन जो माइनस का साइन है ये इक्वल टू के बाद जाएगी तो क्या होगा, प्लस का, तो it means ये माइनस में आ गया, तो हम दोनों को क्या करना है, इसमें से माइनस करना है, तो हमने वही माइनस करना है, ठीक है। तो देखो हमारे पास पहले हमारे पास दिया हुआ था थर्टीन बनेगा, यहाँ से कैरी होगा तो यहाँ पे टू, यहाँ पे टेन, टेन ने उसको वैल्यू दी तो थ्री थर्टीन। ओके, तो थर्टीन में से फाइव को माइनस करोगे तो आंसर is eight, nine में से सिक्स गए थ्री। ओके, now zero ने पहले थ्री से लिया तो यहाँ पे टू लेफ्ट आया तो then यहाँ पे टेन। ओके, टेन ने अब किसकी वैल्यू वैल्यू दी है, ट्वेल्व, टू को वैल्यू दिया ना, तो ये बन जाएगा ट्वेल्व और ये बन जाएगा नाइन। ओके, तो ट्वेल्व में से फाइव गए सेवन, इसके बाद कॉमा, नाइन में से सिक्स गए थ्री, then to, तो आंसर क्या आया twenty three thousand seven hundred thirty eight. E part F part भी सेम ऐसी है। Okay, now question number eight, subtract and check the answer. So सबसे पहले हम क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे जो हमें दिया हुआ है गिवन, नाइन में से माइनस करो सिक्स को, that is three, ठीक है, तो ये फोर्टीन हुआ, टू से कैरी किया, फोर्टीन में से एट गए तो सिक्स, फिर वन, इलेवन में से थ्री गए एट, ओके, फिर टू आया यहाँ पे, टू में से ट्वेल्व में से फाइव गए तो डैट इज़ सेवन, फिर देन सेवन। आंसर आपके पास आएगा seventy seven thousand eight hundred sixty three. जब आप इसको सब्ट्रैक्ट करोगे तो हम क्या करते हैं, लास्ट की वैल्यू लेते हैं, मीन्स हमारे पास जो जो डिफरेंस आया होता है और सब्ट्रा सब्ट्राहेंड आया होता है, इनको ऐड करते हैं। सो हमारे पास वैल्यू आएगी seven seven eight six three, इसमें ऐड करते हैं हमारे पास फाइव थ्री एट सिक्स को। नाउ ऐड करें, six plus three nine, six plus eight fourteen, one carry, eight plus one nine, nine plus three twelve, one carry, seven plus one eight, eight plus five thirteen, फिर one carry that is eight. Answer is eight three two four nine जो हमारे पास वैल्यू आ गई सेम। ओके, सो बी पार्ट भी सेम ऐसी है। नाउ नाइन में से माइनस गए थ्री को सिक्स, अब वन है, वन ने वहाँ से कैरी किया तो क्या बना इलेवन। देखो यहाँ पे आएगा हमारे पास, एक मिनट, हाँ अब वन है, पहले तो जीरो ने जीरो ने यहाँ से कैरी कवर किया तो दैट इज़ फोर, यहाँ पे टेन, टेन ने इसको वैल्यू दी तो जहाँ पे आएगा टेन, तो देन जहाँ पे लेफ्ट हो जाएगा नाइन, फिर टेन ने इसको वैल्यू दी है वन को तो यहाँ पे इलेवन, यहाँ पे नाइन। ओके, सो इलेवन से एट माइनस करोगे तो आंसर इज़ थ्री, तो नाइन में से फाइव गए दैट इज़ फोर, फिर नाइन में से सेवन गए दैट इज़ टू, फोर में से फोर जीरो, तो आंसर क्या आया two thousand four hundred thirty six. Okay, so now check करना है तो हम क्या लिखेंगे सबसे पहले forty seven thousand five hundred eighty three, जो सबसे बड़ी वैल्यू वही पुट कर देते हैं, then plus two thousand four hundred thirty six. अब इनको आप ऐड करो, six plus three nine, eight plus three eleven, one carry that is five plus one six, six plus four ten, zero one carry, four seven plus one eight plus two ten, one carry that is five. Answer is five double zero one nine. So इनके रिमेनिंग पार्ट्स है वो आपने खुद करने हैं। Okay, thank you.